नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Asclepius Ayurveda यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे AWPL company में जो भी हम वर्क किए हैं उसका sales commission, how to track sales commission, sales commission को हम ट्रैक कैसे करें, इसके बारे में आज चर्चा करेंगे। दोस्तों, बहुत सारे व्यूअर्स का ये बार बार सवाल आया है कि AWPL में जो भी हमने प्रोडक्ट का सेलिंग कराया है, वो सेलिंग किए हुए प्रोडक्ट का कंपनी कब, कितने और कैसे रुपए हमको Sales commission के रूप में दी है, ये सारा चीज़ हम कहाँ से ट्रैक कर सकें। तो दोस्तों, इसको ट्रैक करना बहुत आसान है। सबसे पहले हम अपनी आईडी को लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद जैसे ही हम अपनी आईडी लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद हमारी आईडी लॉगिन हो जाएगी और हम देखेंगे कि उसमें डैशबोर्ड है, जेनोलॉजी है, अकाउंट है। अकाउंट ऑप्शन पे हमको क्लिक कर देना है। अकाउंट ऑप्शन पे क्लिक करते ही एक नीचे में सब ऑप्शन खुलेगा, उसमें हमको ध्यान से देखेंगे Sales commission, Sales commission पर जाएंगे, वहाँ पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही Sales commission पर क्लिक करेंगे, पेड डिटेल्स के लिए ऑप्शन आएगा और वहाँ पे आपको डेट पूछेगा, कब से और कब तक, डेट फ्रॉम डेट टू। तो डेट फ्रॉम कब से आप Sales commission देखना चाहते हैं और डेट टू में जब तक का आप Sales commission देखना चाहते हैं वो डेट उसमें डाल देना है। जैसे ये सारी डिटेल्स आप डालिएगा, जैसे मान लीजिए कि 1 जुलाई 2020 से लेकर 27 दिसंबर 2020 तक का आपको डिटेल्स देखना है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। और उसमें डालकर जैसे ही हम शो बटन पे क्लिक करेंगे, वैसे ही थोड़ी देर के बाद प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद आपको नीचे में दिखाएगा। आप देख सकते हो सामने में दिख रहा है स्क्रीन पर। यहाँ पर नीचे में सबसे नीचे दिया हुआ है कि कितना अमाउंट अब तक उनको पेड हुआ है या नहीं हुआ है, ये सारा चीज़ दिखाएगा। टीडीएस कितना कटा है, डाटा मेंटेनेंस चार्ज कितना कटा है, ये सारा चीज़ दिखाएगा। टोटल कटने के बाद उसको कितना मिला है ये भी दिखाएगा। तो दोस्तों, ये एक छोटी सी कोशिश है, आपको AWPL की साइट में जाकर लॉगिन करके आप अपने आईडी पे ही आप कितना वर्क किए हैं, कितना Sales commission हुआ है, ये सारी जानकारी आप ले सकते हो। इसके लिए हम वीडियो बनाए हैं। तो आशा करते हैं कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।